आ, मेरा सबसे एक क्वेश्चन है, मेरे को बताना, अगर इस जगह पे, इस पॉइंट पे मेरे को लगा कि मार्केट में ब्रेकआउट हुआ है, अच्छा खासा कैंडल के साथ ब्रेकआउट हुआ है, एनगल्फिंग कैंडल बन के स्ट्रॉन्ग कैंडल बना के मार्केट में क्या किया, ऐसा ब्रेकआउट हुआ है ना, कौन सा कैंडल में परफेक्ट एंट्री होगा? हाँ, सिक्स पे एंट्री होता है, ठीक है, सेवेंथ पे एंट्री होता है, अच्छा ठीक है।
सिक्स पे है सर। जी नहीं नहीं, सेवन पे। इसको एज अ कंफर्मेशन यूज
इसको नॉर्मली, इसको नॉर्मली पावर मूव कहा जाता है, ठीक है, पावर मूव। और पावर मूव 80% ऑफ टाइम आप यहाँ पे एंट्री करो, यहाँ पे एंट्री करो, यहाँ पे एंट्री करो, वो फेल होने वाला है, वो आपका लॉस लगा के ही जाने वाला है। ये जो स्पीड में गया है, पूरा बॉटम से पूरा स्पीड पकड़ा है, मतलब कहीं रुकावट नहीं है, स्टार्ट से ही स्पीड में ही गया है, है ना। पहले मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ, थोड़ा सुनना अभी। ये ऐसा फेल क्यों हुआ पहले समझते हैं। सोचो कि ये, ये घर है, ये सीलिंग जो है मेरे लिए रेजिस्टेंस है, ये फ्लोर मेरे लिए सपोर्ट है, सीलिंग और फ्लोर है सपोर्ट रेजिस्टेंस। मैंने क्या किया, एक पिंग पोंग बॉल लिया और उसको जोर से ऐसा मार दिया, ठीक है। बॉल क्या किया, फ्लोर पे टच किया, उसके बाद सीलिंग पे गया, रेजिस्टेंस पे, अगेन सपोर्ट पे सीलिंग, ऐसा करके मोमेंटम हो रहा है। अब उसी के बीच में है, आप सोचो कि मैं नीचे एक, अ, ट्रैम्पलिन जो होता है ना, मतलब, अ, अलग से जंप हो जाता है, तो मैं नीचे ट्रैम्पलिन रख दिया था, मार्केट उसको टच किया, इस बार फर्स्ट फ्लोर को तोड़ दिया, ये वाला ये जो सीलिंग था उसको तोड़ दिया। अब मेरे को बताओ मोमेंटम क्या हुआ नीचे से? अब जो इतना स्पीड में गया होगा, जब इसको ब्रेक करेगा वो थोड़ा मोमेंटम कम नहीं हो जाएगा उसका? समझो चीज़ को क्या हो रहा है, मतलब ये इतना स्पीड में गया क्योंकि वो रेजिस्ट बार बार कर रहा था ना, उसको ब्रेक कर रहा है, और जो मोमेंटम स्पीड पकड़ा होगा उसको ब्रेक थोड़ा स्लो नहीं हो जाएगा। अब स्लो होने से क्या होगा, वो, वो पूरा फर्स्ट फ्लोर तो जा सकता है, फर्स्ट फ्लोर से लिंक मोमेंटम कम हो गया, फिर से क्या हो सकता है, फिर से क्या हो सकता है वो चीज़, फिर से थोड़ा ऊपर जाके फिर अगेन डाउन होके क्या होगा, फिर डाउन होके वो जो सीलिंग बना है उसको टच करके ऊपर जा सकता है, क्यों? मतलब वो जो बॉल उधर जा चुका है, फर्स्ट फ्लोर में जा चुका है, ये सीलिंग फर्स्ट फ्लोर वाले के लिए क्या बन गया, फ्लोर बन गया ना, वो फ्लोर बन, सपोर्ट बन गया, तो क्या होगा, फ्लोर को टच करके फिर अगेन सीलिंग पे जा सकता है। अब वहाँ से उनको सपोर्ट मिला कि नहीं, लेकिन अभी क्या हो रहा है, फेल होने के चांसेस वही है एग्जैक्टली, वह यहाँ पे यही हुआ। यहाँ पे क्या हुआ, जो मोमेंटम पकड़ा था वो अच्छे से, ये अच्छा खासा डाउन से गया था, लेकिन उस पॉइंट पे जब रेजिस्टेंस पे आया होगा उसको रेजिस्टेंस मिला होगा कि नहीं, कुछ लोग तो वहाँ पे सेल कर किए होंगे कि नहीं। आप होते, आप यही सोचते वहाँ, अगर आप दुकानदार होते, ये जो ऑक्सीमीटर का मैं एग्जाम्पल दे रहा, सात सौ रुपये में बाई करते, दो हज़ार होते आप एग्जिट करते कि नहीं बताओ तो, बोलते भाई ये दो हज़ार दो बार गिर गया था, मैं इसको क्यों पकड़ के रखूँ, आप एग्जिट कर जाओगे। तो मतलब कम बायर्स ही लेके जा पाएंगे उसको, कुछ लोग जो होल्ड किए होंगे वो भी जब ब्रेक करने लगा वो भी डर के मारे एग्जिट कर जाएंगे, डर के एग्जिट करेंगे तो अब क्या होगा, मार्केट बाउंस बैक करे। इसीलिए बहुत बार ये ट्रैप करके जाता है। और ये तो मैं एक थियोरिटिकल बताया, लेकिन ट्रैप कैसे होता है पता है, ब्रेकआउट हुआ, ये लाइन मेरे को भी दिख रहा है, आपको, आपको भी दिख रहा है, एक बड़े प्लेयर को भी दिख रहा होगा, सबको नहीं दिख रहा है लाइन। सब अगर ब्रेकआउट पे ब्रेक करने से बाय करने लग जाएगा तो सेल कौन करेगा, मतलब कोई प्रॉफिट करेगा तो लॉस करेगा, उसका मतलब ब्रेकआउट होने से तो मार्केट ऊपर जाएगा, सबका प्रॉफिट होगा, तो लॉस करना क्यों कोई चाहेगा कि भाई मेरे पास पैसा है कि लॉस ले लो, कोई सेल करेगा, सब तो बाय कर लेंगे, कोई तो सेल कर रहा है ना वहाँ पे, कौन सेल कर रहा है वो चीज़, नहीं। बात समझो, ब्रेकआउट हो रहा है तो उसका मतलब यही हुआ ना, ब्रेकआउट होने से ऊपर चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा तो आप प्रॉफिट करने वाले हो। जो बंदे सेल किया तो आपका तो उसका तो लॉस होगा ना, वो क्यों लॉस करना चाहेगा, क्यों आपको सेल करेगा? एग्जैक्टली वहीं पे यही गेम होता है। जब ये ब्रेक करता है, बड़े प्लेयर आपको सेल करवाते हैं, है ना। जब अच्छा खासा ग्रीन कलर बन के ऊपर जाएगा तो बड़े प्लेयर क्या करते हैं, सेल करते हैं, लो लो चाहिए जितना चाहिए लो, अच्छा खासा ग्रीन कलर बना आप भी बाय करो, आप बाय कर लगे लगोगे, है ना, और ऊपर अच्छा ग्रीन कलर आगे जा रहा है, आप बाय करने लग जाए, आपका स्टॉप लॉस कहाँ लग, लगा होगा बता दो, स्टॉप लॉस कहाँ रखे होगे आप लोग? हाँ, कहाँ स्टॉप लॉस रखा होगा? यहीं पे, इसके नीचे। किसी का पाँच लाख का फाइव हज़ार फाइव के का होगा, किसी का पाँच लाख का होगा, किसी का दस लाख का होगा, किसी का दस हज़ार का, इसका स्टॉप लॉस यहाँ पड़ा होगा। वो क्या करेंगे आके धड़ करके खाएंगे स्टॉप लॉस सबका, हो गया सबका लॉस, उसके बाद मार्केट में ऊपर लेके चले जाएंगे। तो आपका यहाँ पे ट्रैप हो गया कि नहीं? इसको क्या कहेंगे हम लोग? स्टॉप लॉस हंटिंग, है ना। आपका जो एसएल पड़ा हुआ था यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो गया ये एसएल हंटिंग। और एसएल हंटिंग बहुत स्पीड में होता है, वो धीरे धीरे हम लोग समझेंगे चीज़ को। समझ में आया क्या हो रहा है, ट्रैप गेम कैसे हुआ? अब मेरे को ये बताओ कि मार्केट में मैं यहाँ पे अगर एंट्री करता हूँ, ब्रेकआउट्स पे एंट्री करता हूँ, ठीक है, मेरा स्टॉप लॉस कहाँ आप लगाओगे? इस जगह पे। स्टॉप लॉस यहाँ पे रखना बेटर है कि यहाँ पे रखना बेटर है? मतलब कौन सा बेटर ज़्यादा होगा मेरे को बताओ। यहाँ पे स्टॉप लॉस रखना बेटर है कि यहाँ पे स्टॉप लॉस बड़ा हो जाएगा अलग बात, उसको हम लोग बाद में बात करेंगे, लेकिन सब कौन सा वाला बेटर होगा? नीचे वाला, क्योंकि दो बार यहाँ से क्या हो चुका है, जब भी इस प्राइस पे आता है भाग जाता है, अगेन अगर आता भी है तो भाग जाएगा कि नहीं? लेकिन आप बोलोगे सर मैं अगर वहाँ पे स्टॉप लॉस रखूंगा तो बहुत बड़ा स्टॉप लॉस नहीं हो जाएगा, बिग स्टॉप लॉस एंट्री करूंगा यहाँ पे स्टॉप लॉस रखूंगा यहाँ पे, बहुत बड़ा नहीं हो जाएगा। तो इसीलिए हड़बड़ी करके वहाँ पे एंट्री करने से ज़्यादा अच्छा है हम लोग क्या चाहेंगे कि मार्केट में अगेन सपोर्ट लेके चले जाए। अब अगर यहाँ पे एंट्री करते तो हमारे लिए एक सपोर्ट बना है कि हाँ भाई एक बार गया है तो दूसरा बार आएगा तो क्या हो सकता है, जा सकता है, तो हमारे इसके नीचे स्टॉप लॉस रख-, रखने सेफ रहेगा। समझ पा रहे हो ना? रिटेस्ट जब हो जाएगा उसके बाद अगर हम लोग स्टॉप लॉस रखते हैं तो हमारे लिए वो ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेगा। समझ पाए चीज़ को? तो रिटेस्ट हो जाएगा तो जाके हम लोग ट्रेड करेंगे। इसको हम लोग क्या कहेंगे, रिटेस्ट। याद रखना, ठीक है। आज मैं ड्रॉ करवाऊंगा तो इसको भी ढूंढने के लिए बोलूँगा। जो ट्वेंटी परसेंट नहीं भाग रहा है, रैंडमली ऐसे शुरू हो रहा है भाग रहा है, एट्टी परसेंट नहीं फेल होगा, जो ट्वेंटी परसेंट चला जाएगा हम लोग उसको मतलब नहीं रखेंगे। हमेशा तो एग्जैक्टली नहीं होगा, रिवर्सल हो सकता है, किसी किसी टाइम भाग भी जा सकता है, उसको भागने देंगे हम लोग, उससे मतलब नहीं है। सोचो कि वही सीलिंग था, वही, अ, फ्लोर था, बॉल गया सीलिंग के पास जब पहुंचा, उसके बाद कुछ देर वहाँ पे प्ले किया, ठीक है, कुछ देर प्ले किया और वहीं पे ही उस जगह पे आप क्या किया, एक बहुत ज़ोर से रैकेट में जोर से मार दिए, सीलिंग के पास में, बॉटम से नहीं, उधर से ही सीलिंग से जोर करके कुछ मार दिया। अब बॉल जा सकता है कि नहीं फर्स्ट फ्लोर, सेकेंड जो फर्स्ट फ्लोर का सीलिंग से जा सकता है, तो मेरे को पुश चाहिए कि नहीं उस जगह पे, उस जगह पुश चाहिए। तो उस पुश में कैसे मिलता है, वहाँ पे जब बायर्स बहुत ज़्यादा आते हैं, राइट। अगर उसी रेजिस्टेंस के पास में बहुत ज़्यादा बायर्स आ जाएंगे, मार्केट पुश करके भाग सकता है कि नहीं। वो बायर कैसे आएंगे, बायर को जब टाइम मिलेगा घुसने के लिए, जब मार्केट में उसी रेजिस्टेंस पे आके मार्केट थोड़ा बहुत प्ले करने लगेगा, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन जब रेजिस्टेंस सपोर्ट के पास होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? बिल्डअप, बिल्डअप और एक्यूमुलेशन, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं बिल्डअप और एक्यूमुलेशन। कि अभी अगर ये चीज़ को ब्रेक करता है, अभी अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, आप अगर यहाँ पे एंट्री करो, स्टॉप लॉस कहाँ रख सकते हैं सेफली? इसके नीचे रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि बार बार क्या कर रहा था यहाँ पे, सपोर्ट ले रहा था, सपोर्ट ले रहा था ना बार बार, तो इसको हम लोग एक सपोर्ट स्टॉप लॉस रख सकते हैं। क्यों स्टॉप लॉस रख रहे हैं समझ में आ रहा है, तो क्यों रख रहे हैं वहाँ पे? क्योंकि जब भी इसी लाइन पे आ रहा है, मार्केट को रिस्पेक्ट देके भाग जा रहा है कि नहीं, तो इसके नीचे रखना सेफ रहेगा। अब हम लोग को जेन्युइन स्टॉप लॉस मिल रहा है, वो बेटर रहे। क्या चांसेस, क्या, क्या लग रहा है कि अभी एंट्री कर लिए तो मार्केट उठ जाएगा, अब और <laughs> घूम, घूम नहीं सकता है। अगर हम लोग यहाँ पे एंट्री कर लिए तो मार्केट अभी पूरा चले जाएगा, कभी घूमेगा नहीं। एग्जैक्ट बात है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये लॉजिक समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट कैसे बिहेव करेगा, वहाँ से हम लोग एंट्री कर लिए, उसके बाद क्या करेंगे, आइदर स्टॉप लॉस और टारगेट। बीच में दिमाग नहीं लगाना है ना। नॉर्मली ट्रेडर्स लोग क्या करते हैं, बीच में दिमाग लगा। देखो मार्केट को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। तो बोलते हैं ना ये लेवल को ब्रेक कर देगा, 47,000 लेवल को ब्रेक कर दिया तो मार्केट 49,000 चल जाएगा। आप कौन हो, भगवान है कि नहीं? कुछ नहीं जानते आप लोग। मार्केट में आप ओनली अपने सेटअप के हिसाब से एंट्री करोगे, दैट्स इट। उसके बाद स्टॉप लॉस या टारगेट। हम लोग एंट्री कर लिए, छोड़ देंगे। अगर स्टॉप लॉस लगेगा तो एक्सेप्ट करेंगे, टारगेट देगा तो एक्सेप्ट करेंगे। हम्म, आप क्या करना, अपने दोस्तों को, है ना, दोस्त को या भाई को, उसको बोलना कि आप यूट्यूब पे जाओ, जो भी वीडियोस पढ़ा हुआ है, बेसिक्स वीडियो सब, प्राइस सेक्शन का, सपोर्ट रेजिस्टेंस का आप सीखो, ठीक है। वो सीखेगा, अच्छा का सीखेगा। अब जब वो ट्रेड करने जाएगा, वो जहाँ पे एंट्री करके आप बस उल्टा एंट्री करना, समझ पाए ना। वो जहाँ एंट्री करेगा वो बाय किया, आप सेल मारना, वो सेल मारेगा आप बाय करना, ज़्यादातर चांसेस है कि आप प्रॉफिट करोगे। हाँ अलग बात है, मार खाओगे उससे, वो Disclaimer के साथ आएगा, लेकिन चांसेस ये है कि आप ज़्यादातर प्रॉफिट करोगे। पता, पता समझ पा रहे हैं क्यों होगा ये? ऑब्वियस बात है वो ट्रैप होगा, क्योंकि जो मेरे को दिख रहा है, जो उनको दिख रहा है, वो बड़े प्लेयर को भी दिख रहा है। और बड़े प्लेयर क्या चाहेंगे कि अरे ये एंट्री करा तो उसको ट्रैप करूँगा तो आपका ज़्यादातर प्रॉफिट होगा ना। अरे करना मत, हाँ, मैं बस एग्जाम्पल दे रहा हूँ, कल से जाके भाई को बोल के कर दिए, ऐसे फिर दिक्कत हो जाए, ठीक है।